नमस्कार, मैं ललिता खबर लहरिया से। सुनते हैं तेईस अप्रैल की दिन भर की मुख्य खबरें। लोकसभा चुनाव अपने पूरे शबाब पर है और राजनीतिक दलों के दिग्गज चुनावी समर जीतने के लिए ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं। लेकिन अंधेर तो ये है कि बीते एक सप्ताह से महोबा जिले में सरकारी संचार कंपनी बीएसएनएल की सेवाएं ध्वस्त हैं, जिसके चलते आमजनमानस को खासी परेशानी हो रही है। महोबा हमीरपुर तिंदवारी लोकसभा प्रत्याशी के पक्ष में जनसभा करने आए योगी की जनसभा में अव्यवस्थाओं का बोलबाला रहा। योगी आदित्यनाथ बुंदेलखंड को पानी की समस्या से निजात दिलाने की बात करते रहे। भारत निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनाव के लिए चित्रकूट जनपद में I.A.S बख्तावर सिंह को तैनात किया। मंगलवार को जिला मुख्यालय के पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में प्रेक्षक ने ली बैठक। बोले, आदर्श आचार संहिता का सख्ती से कराया जाएगा अनुपालन। जनपद बाँदा के तापमान को देखते हुए राष्ट्रीय तिरंगा वितरण समिति के पक्षी बचाओ मुहिम को गति प्रदान करते हुए मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संतोष कुमार साथ में राष्ट्रीय तिरंगा समिति के अध्यक्ष श्री शोभाराम कश्यप की अगुवाई में पक्षियों को जल हेतु जल पात्र कार्यालय मुख्य चिकित्सा अधिकारी परिसर में टांगे गए, जिससे समाज को एक नई दिशा व एक नई प्रेरणा दी गई। सनी देओल के बीजेपी में शामिल होने पर सोशल मीडिया पर जोरदार रिएक्शन आ रहा है। ट्विटर पर सनी देओल को लेकर तरह तरह के मीम्स बनाए जा रहे हैं और ये खूब वायरल हो रहे हैं। सनी देओल आज बीजेपी नेता निर्मल, निर्मला सीतारमण और पीयूष गोयल की मौजूदगी में बीजेपी में शामिल हुए। भोपाल लोकसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ रही साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने आज अपना नामांकन किया। नामांकन से पहले साध्वी प्रज्ञा ने पुराने भोपाल के भवानी चौक से रोड शो किया, लेकिन इस दौरान उन्हें काले झंडे दिखाए गए और वहां जमकर हंगामा हो गया। श्रीलंका में ईस्टर में हुए सिलसिलेवार बम धमाकों में मरने वालों की संख्या बढ़कर 290 हो गई है। आतंकी खतरों को देखते हुए श्रीलंका में सोमवार आधी रात से आपातकाल लागू कर दी गई है। मरने वालों में कई विदेशी नागरिक भी शामिल हैं। दीपिका पादुकोण अपनी अगली फिल्म छपाक को लेकर चर्चा में हैं। फिल्म को मेघना गुलजार डायरेक्ट कर रही हैं। फिल्म में Deepika Padukone acid attack survivor Lakshmi Agarwal का रोल निभा रही हैं। जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में सोमवार को खेले गए आईपीएल के मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने राजस्थान रॉयल्स को छह विकेट से हरा दिया। इस जीत के साथ ही दिल्ली की टीम आईपीएल के पॉइंट टेबल पर चौदह अंकों के साथ नंबर एक पर पहुंच गई है। तो ये थी आज दिन भर की मुख्य खबरें। कल की खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।